Atomics Benton का second सबसे powerful alien माना जाता है लेकिन second powerful alien बोलने के बाद ये बात confirm नहीं हो जाते कि Atomics को alien x के इलावा कोई और alien हरा ही नहीं पाएगा क्योंगी आज हम बात करने वाले Benton के 5 ऐसे alien के बारे में alien x को छोड़ के जो की easily atomics को हराने की capability रखते हैं अगर आप लोग भी interested हो उन aliens के नाम जानने के लिए जो की atomics को easily हरा सकते हैं तो इस वीडियो को end तक देखना अगर आपको वीडियो में कुछ भी अच्छा लगे तो वीडियो को like करके और उसका सबसे main way पर मानने जाता है उसका nuclear attack इसके लाव वो sun we generate कर सकता है वहीं पर अगर हम बात करें कि alien x को छोड़ के बेंटन के ऐसे कौन से alien है जो की easily atomics को हराने की capability रखते हैं तो यहां पर number 5 की position पे कोई और नहीं बलकि feedback आता है अब आप लोग यह बात जानते हैं कि feedback बेंटन का इकलोता ऐसा alien है जिसने big bang की energy को absorb कर लिया था जिसके सामने बेंटन का कोई और alien नहीं टिक पाये था तो इससे हमें बात confirm होती है कि feedback का power level कितना ज़ाद है वो जब atomics के साथ battle करेगा तो वहां पे capable है कि आराम से atomics के nuclear attack तक को absorb कर सकता है और वही nuclear attack की power जो है दुआरा से attack के तोर पे atomics पे मारेगा जिसके बाद atomics जो है feedback के सामने नहीं टिक पाएगा नंबर फॉर पे हमारे पास यहां पे chroma stone जिसके पास fly करने की power है वो energy को absorb कर सकता है और कहीं ने कहीं आप लोग भी यह बात जानता है कि अभी तक chroma stone की full power को benton के show में reveal ही नहीं किया गया यहां पे chroma stone का power level काफी ज़्यादा है वो काफी सारी energy को absorb कर सकता है और दूसरे opponents पे attack कर सकता है उसका strength level भी काफी ज़्यादा है तो यहां पे guys chroma stone जो है अपनी powers का use करके अराम से capable है कि वो atomics को हरा सके क्योंकि यहां पे guys उससे बस उसके nuclear attack से बचना है और chroma stone की speed काफी ज़्यादा है जिससे वो easily nuclear attack से बच सकता है और यहां पे atomics को हराने की capability भी रखता है क्योंकि हम यह बात जानते हैं कहीं न कहीं atomics जो है काफी जल्दी ठक जाता है लेकिन यहां पे chroma stone जल्दी नहीं ठकता नमबर थ्री पे हमारे पास यहां पे वेविग आप लोग जानते हैं वेविग बेंटन का सबसे giant alien है जिसके पास cosmic powers है यहां पे उसकी height की जैसे उसका strength level आप लोग जानते हैं काफी जाता बढ़ जाता है तो अगर वेविग की battle होती है atomics के साथ तो मैं आपको बता दू कि वेविग बेंटन का ऐसा alien है जो की easily एक planet तक को destroy कर सकता है जबकि atomics अपने nuclear attack का use करके एक planet को नहीं बलकि एक city तक को destroy कर सकता है जिससे हमी बात confirm होती है कि इन दोनों character में atomics जो fast attack करता है लेकिन अगर वेविग attack से बचके या attack करने से पहले ही atomics को हरा देता है तो यहां पे वेविग जो easily atomics को हराने की capability रखता है क्योंकि उसका power level भी काफी जादा है वो easily किसी भी planet तक को destroy कर सकता है number 2 पे हमारे पास यहां पे NRG जो की एक कबच में बंद रहता है लेकिन जब वो कबच से बाहर निकलता है तो उसका power level और ज़्यादा बढ़ जाता है बलकि NRG तो nuclear attack को absorb भी कर सकता जबकि atomics ऐसा नहीं कर सकता तो अगर इन दोनों character के बीच battle होती है तो यहां पे NRG अपनी powers का use करके easily capable है कि वो atomics को हरा दे और NRG को औराने की कोशिश करे लेकिन NRG की बोड़ी ऐसे बनी है उसमें nuclear attack का कोई भी असर नहीं होने वाला वो easily nuclear attack को खा जाएगा यानि कि absorb करके बाद में atomics को easily हरा सकता और उसका power level भी खाफी जदा बढ़ जाएगा अब बात करते हैं number one की बारे में लेकिन आप लोग गयास करके बताएगे कि number one की position पे कौई सा alien होगा उसके बाद वीडियो का आगर continue करेंगे तो वीडियो को post करके नीचे comment करके बताएगे आपको क्या लगता है number one की position पे कौन सा alien होगा तो अगर आप लोगों इने comment कर दे के बाद उसके nuclear attack के सामने ही खड़ा कर देगा जिसके बाद अराम से वो atomics को हरा सकता तो यहां पे clockwork की time pops के सामने atomics कुछ भी नहीं कर सकता तो यह थी वो 5 alien alienics को छोड़ के जो की atomics को हराने की capability रखते आपको क्या लगता कॉमेंट करके मुझे बताना क्या यह 5 alien atomics को हरा सकता है या नहीं और अगर आपको यह लगता है कि यह वाले alien atomics को नहीं हरा सकता है तो नीचे कॉमेंट करके एक reason जुरूर explain करना तो अगर आप लोग को समझ में आ गया कि बेंटन के ऐसे कौन से alien है alienics को छोड़ के जो की atomics को हरा सकते है तो इस video को like करके हमारे इस channel को subscribe कर लेना ताकि आपको future में ऐसी और भी amazing videos देखने को मिलती रहें तो चलिए मैं मिलूँ आपसे हमारी अगली वीडियो में तब तक के लिए आप लोग पहले अप्लोड की गई सारी वीडियो देख लेना वह काफी ज़्यादा awesome है